ये वीजीटीआई का कैप राउंड वन का कट ऑफ ओपन कैटेगरी का 99.61 है, ठीक है। एससी का देख सकते हो 96 है। So hello friends, welcome back to another new video. तो इस वीडियो में गाइज मैं आपको MUMBAI के Best MCA Colleges के जो इन्फॉर्मेशन है वो देने वाला हूँ। साथ ही में गाइज मैं आपको इनका कट ऑफ एंड जो रैंक है वो भी बताऊँगा एंड ये भी बताऊँगा कि इनका ओवरऑल जो स्टेटस है वो क्या है। इनमें से गाइज कुछ कॉलेजेस ऐसे भी है जिनका जो कट ऑफ है वो नाइन्टी के आसपास जाता है, बट यहाँ पे गाइज आपको दस बारह परसेंटाइल में भी जो एडमिशन है वो मिल सकता है। वो कैसे है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए। एंड अगर आप इस चैनल पे न्यू हो गई तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आपको एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलती रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कि कौन से Best MCA Colleges हैं MUMBAI के अंदर। तो इलेवेंथ नंबर पे है गाइज यहाँ पे S N D T women's university P G D of computer science Mumbai university manage guys ये कॉलेज है एंड एक अच्छा कॉलेज माना जाता है। इंस्टीट्यूट कोड है गाइज इसका three thousand and thirty two and अगर कट ऑफ देखते हैं गाइज कैप राउंड वन का ओपन कैटेगरी का तो नाइन्टी परसेंटाइल के आसपास यहाँ पे हमें जो कट ऑफ है वो देखने को मिलता है। साथ ही में रैंक गाइज दो हज़ार के आसपास जो है वो देखने को मिलता है। वही अगर हम कैटेगरी वाइज कट ऑफ देखते हैं तो ओवरऑल आपको जो कट ऑफ है वो थोड़ा बहुत जो है वो कम देखने को मिलेगा। फिर टेंथ नंबर पे गाइज यहाँ पे N C R D Sterling Institute of Management Studies, ये नवी MUMBAI में कॉलेज है, एक प्राइवेट कॉलेज है। इंस्टीट्यूट कोड है गाइज इसका three thousand and one two seven and अगर हम परसेंटाइल देखते हैं तो नाइन्टी टू परसेंटाइल के आसपास यहाँ पे आपको जो कट ऑफ है वो देखने को मिलेगा। वही आपको जो रैंक है वो सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास जो है वो देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल एक अच्छा कॉलेज है, बट परसेंटाइल आप देख सकते हो गाइस यहाँ के कॉलेजेस का जो परसेंटाइल है वो नाइन्टी के आसपास से ही शुरू होता है एंड MUMBAI में काफ़ी कम कॉलेजेस है। तो अगर आप MUMBAI में एमसीए करना चाहते हो तो ओवरऑल आपका जो परसेंटाइल है वो अच्छा खासा रहना चाहिए, तभी जाके आपको यहाँ पे जो एडमिशन है वो मिल सकता है। फिर नेक्स्ट है गाइस यहाँ पे नाइन्थ नंबर पे late Bhausaheb Hiray institute Hiray trust institute of computer application Bandra Mumbai में ये कॉलेज है। इसका परसेंटेज आप देख सकते हो गाइस ऑलमोस्ट सेम के आसपास है, ये अप्रॉक्स होके उतना हो हो गया था, ठीक है। बट आप रैंक देख सकते हो, रैंक में यहाँ पे आपको जो डिफरेंस है वो देखने को मिल जाएगा। फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास यहाँ पे हमें जो रैंक है वो देखने को मिल जाता है इस कॉलेज का। ये भी ओवरऑल जो कॉलेज है गाइस वो बढ़िया है, अगर यहाँ पे भी एडमिशन मिलता है आपको तो अच्छा हो सकता है। नेक्स्ट नंबर पे है गाइस यहाँ पे फिर Deccan education societies Mehta institute of technology and development Dadar Mumbai में ये कॉलेज आपको देखने को मिलेगा। इसका भी कट ऑफ आप देख सकते हो नाइन्टी टू के आसपास देखने को मिल जाएगा, बट रैंक में आपको यहाँ पे जो डिफरेंस है वो देखने को मिलेगा। फोर्टीन हंड्रेड एटी के आसपास जो रैंक है वो कैप राउंड वन में जो है वो यहाँ पे गया था। एंड गाइस एक चीज़ का ध्यान रखना कि एमसीए में कैप राउंड वन जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि नंबर ऑफ कॉलेजेस जो है वो काफ़ी कम है एंड कॉम्पिटिशन ज़्यादा होता है। तो जो अच्छे कॉलेजेस है अगर आप कैप राउंड वन का ऑप्शन फॉर्म अच्छे से बनाते हो तभी जाके आपको अच्छे कॉलेजेस मिलेंगे। तो ऑप्शन फॉर्म वन जो है वो बहुत अच्छे से बनाना, ठीक है, उसमें कोई मिस्टेक मत करना। फिर सेवन्थ नंबर पे गाइस यहाँ पे Bharatiya Vidyapeeth institute of management and information technology Navi Mumbai, ये भी एक अच्छा कॉलेज है। इंस्टीट्यूट कोड है गाइस इसका three thousand one hundred sixty two and अगर हम कट ऑफ देखते हैं तो 95 के आसपास हमें कैप राउंड वन का जो कट ऑफ है वो देखने को मिलता है। वही रैंक अगर देखते हैं तो 900 के आसपास रैंक हमें यहाँ पे जो है वो देखने को मिल जाता है। वही अगर आप अदर देन होम यूनिवर्सिटी का कट ऑफ चेक करोगे तो इससे भी ज़्यादा आपको जो कट ऑफ है वो देखने को मिलेगा। तो कट ऑफ जब आप चेक करते हो तो उसमें कौन सा कर रहे हो इसके ऊपर भी ध्यान रखना, ठीक है। नहीं तो होम यूनिवर्सिटी का चेक करके अगर आप अदर देन होम यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो तो कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। तो चीज़ें थोड़ी ध्यान से चेक करना। नेक्स्ट है गाइस फिर यहाँ पे Thakur institute of management studies career development and research Kandivali में ये कॉलेज आता है। ये भी ओवरऑल एक बहुत ही बढ़िया कॉलेज है। 96 के आसपास जो कट ऑफ है वो जाता है एंड इसका रैंक अगर हम देखते हैं तो 700 के आसपास जो रैंक है वो देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब इस कॉलेज की एक खासियत है गाइस कि एक हिंदी माइनॉरिटी कॉलेज है, ठीक है। माइनॉरिटी कॉलेज में गाइस फिफ्टी परसेंट जो सीट्स है वो माइनॉरिटी के लिए पहले से ही रिजर्व होती है, ठीक है। तो अगर आप हिंदी माइनॉरिटी के अंदर आते हो तो ये जो कॉलेज है वो आपको काफ़ी कम परसेंटाइल में जो है वो मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे नाइन्टी है तो 90 से तो बहुत ही ज़्यादा कम परसेंटाइल में गाइज आपको ये जो कॉलेज है वो मिल जाएगा। तो अगर आप हिंदी माइनॉरिटी से हो तो ये ध्यान में रखना, इस कॉलेज के लिए जो है वो आप अप्लाई कर सकते हो। कम परसेंटाइल भी रहेंगे तब भी आपको ये जो कॉलेज है वो मिल सकता है। इसलिए गाइज ये सारी चीज़ें पता रहने के लिए आप मेरी जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो ले सकते हो। इसमें गाइज मैं आपको सारी जो डिटेल्स है वो बताऊँगा, साथ ही मैं ये भी बताऊँगा कि कैसे आपको अपना जो ऑप्शन फॉर्म है वो बनाना चाहिए। जैसे बहुत सारे कॉलेजेस है जो कि माइनॉरिटी के अंदर आते हैं जिनका कट ऑफ नाइन्टी जाता है, वही माइनॉरिटी का कट ऑफ देखोगे तो दस बीस परसेंटाइल के आसपास जाता है। तो वो चीज़ें देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इस काउंसलिंग प्रोसेस में गाइज हम आपको जो कॉलेज की लिस्ट है वो भी प्रोवाइड करेंगे अकॉर्डिंग टू your percentile कि आपके परसेंटाइल के ऊपर आपको कौन सा बेस्ट कॉलेज मिलता है एंड बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें मिलेगी, कौन सी कौन सी आप यहाँ पे देख सकते हो। लिंक आपको इसकी जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए गाइस बढ़ते हैं हम अब नेक्स्ट कॉलेज के ऊपर जो कि है नंबर फिफ्थ कॉलेज। ये है guys Mumbai education trust institute of computer science, M S M E T institute of computer science भी आप इसे बोल सकते हो। बांद्रा में ये कॉलेज है, MUMBAI में देखने को मिल जाएगा। 97 के आसपास कट ऑफ जाता है एंड रैंक कैप राउंड वन में जो है वो 500 के भी नीचे जो है वो जाता है। ओवरऑल अच्छा कॉलेज है, मिलता है तो आप ज़रूर जो है वो इस कॉलेज को ले सकते हो। प्राइवेट कॉलेज है ये। फोर्थ नंबर पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे guys S I S college of management studies Mumbai में ये कॉलेज है एंड तमिल माइनॉरिटी कॉलेज है गाइस, ठीक है। आप देख सकते हो इसका कट ऑफ कितना है, 98 के आसपास कट ऑफ है, ठीक है। एंड रैंक आप देख सकते हो 345 के आसपास रैंक आपको यहाँ पे जो है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब तमिल माइनॉरिटी कॉलेज है, 50% सीट उसमें रिजर्व रहेगी। आप इमेजिन करो कि तमिल माइनॉरिटी का जो कट ऑफ है वो कितना होगा, ठीक है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, आप भी हैरान हो जाओगे कि इतना कम कट ऑफ कैसे जा सकता है, ठीक है। मैं आपको VJTI का भी कट ऑफ दिखाऊंगा, SIES का तमिल माइनॉरिटी का कट ऑफ दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे होम यूनिवर्सिटी का ओपन कैटेगरी का कट ऑफ 98.07 है। वही तमिल माइनॉरिटी का कट ऑफ देखो कितना है, 1.95 परसेंटाइल, ठीक है। मतलब अगर आप तमिल माइनॉरिटी से बिलोंग करते हो एंड इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो जिस स्टूडेंट को 97 रहेंगे उसको ये नहीं मिलेगा, जिस स्टूडेंट को एक परसेंटाइल रहेगा अगर वो तमिल माइनॉरिटी से है तो उसको ये जो कॉलेज है वो मिल जाएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छा कॉलेज है, इसलिए ध्यान रखना जब भी आप अपना ऑप्शन फॉर्म बनाओगे तो आपको ये जानना है कि आप माइनॉरिटी में आते हो या फिर नहीं, एंड फिर वैसा फॉर्म डिज़ाइन करना, तो अच्छा कॉलेज आपको कम परसेंटाइल में भी मिल सकता है, ठीक है।
तो ये था गाइज एस आई एस, अच्छा कॉलेज है, ले सकते हो आप इसको। फिर थर्ड नंबर पे guys Vivekanand education society institute of technology Chembur Mumbai, ये एक सिंधी माइनॉरिटी कॉलेज है। इसका अगर हम कट ऑफ देखते गए तो 98 के आसपास हमें यहाँ पे जो कट ऑफ है वो देखने को मिल रहा है। एंड ये जो कट ऑफ है मतलब अच्छा खासा है, मतलब बहुत कम लोगों को इतने परसेंटाइल मिलते हैं। वही अगर रैंक देखते हैं तो 266 के आसपास रैंक देखने को मिल जाता है। वही अगर सिंधी माइनॉरिटी का कट ऑफ देखोगे ना तो 10 परसेंटाइल के आसपास देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो माइनॉरिटी है या नहीं है ये देखना। साथ ही में गाइज ये कॉलेज में माइनॉरिटी की अगर सीट्स नहीं भरती है तो फिर ये हमें institute level round, management round में भी मिल जाती है, तो वो सारी चीज़ें भी जो है वो ध्यान में रखना, ठीक है। उससे भी आपको ये कॉलेज जो है वो कम परसेंटाइल में मिल सकता है, ठीक है। तो ये थे गाइज कुछ हमारे कॉलेजेस। अब गाइज मैं आपको दो कॉलेजेस और बताऊंगा जो कि वन ऑफ द बेस्ट है पूरे महाराष्ट्र में। यहाँ पे एडमिशन मिला तो प्लेसमेंट वगैरह में भी ऐसे बहुत ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो आपको नहीं होगे। नंबर टू पे है गाइज यहाँ पे Bharatiya Vidya Bhavan Sardar Patel institute of technology Andheri Mumbai. Private colleges है, प्राइवेट कॉलेज है बट ऑटोनॉमस का जो स्टेटस है वो इस कॉलेज को मिला हुआ है। कट ऑफ जो है वो 99.41 के आसपास जो है वो कैप राउंड वन में गया था। एंड जो रैंक है गाइज वो 101 था। फर्स्ट राउंड में मैक्सिमम सीट्स आपको यहाँ पे फिल आउट होते हुए देखने को मिल जाएगी, तो इसलिए ऑप्शन फॉर्म सही से बनाना नहीं समझ रहा है तो आप हमारी काउंसलिंग प्रोसेस ले सकते हो। इंस्टीट्यूट कोड है गाइज इस कॉलेज का 3215 and one of the best college माना जाता है MUMBAI के अंदर। इस कॉलेज के लिए ज़रूर आप जो है वो ट्राई कर सकते हो अगर आपको अच्छे परसेंटाइल है तो। बहुत सारे स्टूडेंट्स को अच्छे परसेंटाइल होने के बावजूद भी कॉलेज नहीं मिलता क्योंकि वो फॉर्म फिलिंग में जो है वो मिस्टेक कर देते हैं। तो प्लीज़ गाइज जिनको अच्छे परसेंटाइल है फॉर्म फिलिंग में जो है वो मिस्टेक मत करना, नहीं तो अच्छा कॉलेज जो है वो आपके हाथ से जा सकता है। इसके अलावा गाइज नंबर वन पे है गाइज VGTI Mumbai, जो कि मतलब पूरे महाराष्ट्र में भी one of the best college है फॉर MCA। ये college guys government autonomous college है, ठीक है। तो इसका ओवरऑल जो फीस स्ट्रक्चर है वो भी काफ़ी कम जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे फीस स्ट्रक्चर में भी आपको सहूलत मिल जाएगी। साथ ही में यहाँ पे आपको हॉस्टल फैसिलिटीज़ का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो ओवरऑल काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ से आप जो MCA है वो कर सकते हो। बट कट ऑफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा जाता है, 99.61 के आसपास कैप राउंड वन में कट ऑफ गया था। रैंक आप देख सकते हो 55 है जनरल ओपन कैटेगरी के लिए। वही SC OBC वगैरह का कट ऑफ देखोगे तो वो भी आपको अच्छा खासा यहाँ पे जो है वो कट ऑफ देखने को मिल जाएगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो ये VGTI का कैप राउंड वन का कट ऑफ, ओपन कैटेगरी का 99.61 है, ठीक है। SC का देख सकते हो 96 है। तो अब देखो कैटेगरी वाइज कितना डिफरेंस आ रहा है, तो जब कट ऑफ देखते हो तो कैटेगरी वाइज भी आपको देखना है, ठीक है। एंड ST का आप देख सकते हो और भी कम है, OBC का 98 के आसपास जाता है। वही अगर हम अदर देन होम यूनिवर्सिटी देखते हैं तो कट ऑफ और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, देख सकते हो रैंक 25 जाता है, SC का भी और कट ऑफ जो है वो बढ़ जाता है। वही अगर हम स्टेट लेवल कट ऑफ देखते हैं तो EWS का 98 के आसपास है, TFWS का और भी ज़्यादा है, ठीक है। TFWS से कैसे अप्लाई वगैरह करना है वो भी हम काउंसलिंग प्रोसेस में बताएंगे, तो उसका यूज़ आप जो है वो कर सकते हो, ठीक है। तो ये थे guys best college of Mumbai, Mumbai के जहाँ से आप अपना जो MCA है वो कंप्लीट कर सकते हो। इसके अलावा भी अगर आपको कॉलेजेस के ऑप्शन जानने होंगे तो गाइस ये पूरी जो आप डिटेल वाली लिस्ट है वो आप ले सकते हो।
इस लिस्ट से गाइज़ आपको मतलब सारे जो कॉलेजेस है वो पता चल जाएंगे, ठीक है। इस लिस्ट में कितने कॉलेजेस है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये फिल्टर मैं हटा देता हूँ, आप देख सकते हो इसमें जितने भी महाराष्ट्र के कॉलेजेस है वो सारे कॉलेजेस देखने को मिल जाएंगे। साथ ही में इसमें आपको उनका कट ऑफ एंड रैंक भी पता चल जाएगा। इसमें बस ओपन के कट ऑफ है, ठीक है, बट आपको पता चल जाएगा कि कौन से कॉलेज आपको मिल सकते हैं, वो कैसे, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सपोज अगर आपको एटी परसेंटाइल के आसपास है एंड ओपन का जो कट ऑफ है वो सबसे ज़्यादा जाता है एज़ कम्पेयर टू बाकी कैटेगरीज, तो सपोज अगर आप ओबीसी कैटेगरी के हो गए एंड आपको एटी फाइव परसेंटाइल के आसपास होंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो कोई 95 से 86 या फिर 87 के रेंज में कौन से कॉलेजेस आते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर ओपन कैटेगरी का 86 जाता है या फिर 90 जाता है तो ओबीसी का ऑलमोस्ट 87 86 के आसपास जा सकता है, ठीक है। तो पूरे कॉलेजेस देखने से अच्छा फिर आप डायरेक्ट जो है वो कॉलेजेस टारगेट कर सकते हो एंड फिर उन्हीं के कॉलेजेस उन्हीं कॉलेजेस का जो डिटेल में कट ऑफ है वो देख सकते हो, ठीक है। तो इससे आपको ज़्यादा रिसर्च नहीं करना पड़ेगा एंड ये भी पता चलेगा कि कौन से कॉलेजेस है जो कि एमसीए का कोर्स जो है वो प्रोवाइड करते हैं। तो इस लिस्ट को भी आप ले सकते हो, इसकी भी लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। एंड बाकी तो मैंने आपको बेस्ट कॉलेजेस MUMBAI के जो है वो बता दिया है। अगर आपको इनके ऊपर डिटेल में वीडियो चाहिए कि कैसा प्लेसमेंट वगैरह इन कॉलेजेस का, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, मैं ट्राई करूँगा कि डिटेल वीडियो भी जो है वो ज़रूर से अपलोड कर दूँ, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, होप्स आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा एंड ऐसे वीडियोस के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आपको एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो टाइम टू टाइम मिलती रहे।